Welcome to THEPRAYAGRAJINSTITUTE. इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे जुलाई महीने के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के बारे में। तो इसमें हम लोग पूरा जुलाई महीने का करंट अफेयर कवर करेंगे। तो हमारे सामने जो पहला प्रश्न है यह है कि किस राज्य में पहली बार किसी ट्रांसजेंडर को जन्म का प्रमाण पत्र दिया गया? तो वह राज्य है राजस्थान। तो राजस्थान में जयपुर ग्रेटर नगर निगम की ओर से राज्य का पहला ट्रांसजेंडर जन्म प्रमाण पत्र जारी किया गया और आर्थिक एवं सांख्यिकी विभाग के निदेशक और जन्म मृत्यु के चीफ रजिस्ट्रार भंवरलाल बैरवा ने यह प्रमाण पत्र नूर शेखावत को दिया। किसको दिया? नूर शेखावत ने। और नूर शेखावत ने 10 दिन पहले निगम में जन्म प्रमाण पत्र के लिए आवेदन किया था। अब चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। हमारे सामने जो अगला प्रश्न है कि किस स्पेस एजेंसी द्वारा विश्व का सबसे बड़ा निजी संचार उपग्रह, विश्व का सबसे बड़ा निजी संचार उपग्रह जुपिटर तीन, जुपिटर थ्री लॉन्च किया गया? तो ये है SpaceX, option number D, SpaceX के द्वारा दुनिया का सबसे बड़ा निजी संचार उपग्रह जुपिटर थ्री को लॉन्च किया गया। थोड़ी सी जानकारी लेते हैं इसके बारे में। तो 27 जुलाई 2023 को स्पेस एक्स फ्लोरिडा में नासा के Kennedy space centre launch complex 39A से फाल्कन हेवी रॉकेट का उपयोग करके विश्व के सबसे बड़े निजी संचार उपग्रह जुपिटर तीन को लॉन्च किया गया और इसे कैलिफोर्निया के पालो ऑल्टो में मैक्सार टेक्नोलॉजी, ध्यान दीजिएगा, मैक्सार टेक्नोलॉजी द्वारा विकसित किया गया। अगर आपसे पूछा जाए कि टेक्नोलॉजी वो का कौन है, तो पालो ऑल्टो में मैक्सार टेक्नोलॉजी द्वारा इसको डेवलप किया गया था। अगला प्रश्न हमारे सामने जो अगला प्रश्न है कि किस राज्य में सेमीकंडक्टर बनाने वाला देश का पहला प्लांट खोला जाएगा? तो यह राज्य है गुजरात। तो गुजरात राज्य में सेमीकंडक्टर बनाने वाला देश का पहला प्लांट खोला जाएगा। तो देखिए, वेदांत समूह, वेदांत समूह और ताइवान की फॉक्सकॉन, फॉक्सकॉन गुजरात के धोलेरा में पहली सेमीकंडक्टर विनिर्माण मैन्युफैक्चरिंग यूनिट बनाने के लिए गुजरात सरकार के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर हुआ। समझौता ज्ञापन का मतलब होता है M O U, M O U, memorandum of understanding. अब हम चलते हैं अगले प्रश्न पे। हमारे सामने जो अगला प्रश्न है कि प्रधानमंत्री ने कहां पर भारत के भव्य अंतर्राष्ट्रीय प्रदर्शनी सह सम्मेलन केंद्र भारत मंडपम, भारत मंडपम, भारत मंडपम का उद्घाटन किया? तो इसको ध्यान से देखिए कि प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा भारत के भव्य अंतर्राष्ट्रीय प्रदर्शनी सह सम्मेलन केंद्र भारत मंडपम का उद्घाटन, तो ये उद्घाटन किया गया है नई दिल्ली में। ये काफी न्यूज हाईलाइट रही है, ठीक है। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 27 जुलाई 2023 को नई दिल्ली के प्रगति मैदान में भारत मंडपम नामक अंतर्राष्ट्रीय प्रदर्शनी सह सम्मेलन आई ई डबल सी परिसर को राष्ट्र को समर्पित किया और भव्य उद्घाटन समारोह में जी ट्वेंटी सिक्का और टिकट भी जारी किया गया।
अब चलते हैं अगले प्रश्न पे। किस देश ने सात बिग कैट के संरक्षण के लिए अंतर्राष्ट्रीय बिग कैट अलायंस लॉन्च किया? तो ये है Bharat, option number B. Bharat ने हाल ही में पृथ्वी पर सात प्रमुख बड़ी बिल्लियों जो बिग कैट हैं की प्रजातियों के संरक्षण के उद्देश्य से international big cat alliance IBCA, ठीक, इंटरनेशनल बिग कैट अलायंस को लॉन्च किया और भारत के साथ ही नेपाल में अंतर्राष्ट्रीय बिग कैट्स अलायंस के संस्थापक सदस्य बन गया है। तो भारत नेपाल के साथ अंतर्राष्ट्रीय बिग कैट्स अलायंस का क्या हो गया, फाउंडर। आईबीसीए का जो फोकस है बड़ी बिल्लियों मतलब जो बिग कैट्स हैं कि सात प्रजातियों का संरक्षण करना है, जिसमें बाघ है, शेर, तेंदुआ, चीता, जगुआर, हिम तेंदुआ और क्लाउड लेपर्ड शामिल हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से कौन भारत के तिरासवें एट्टी थर्ड शतरंज ग्रैंड मास्टर बन गए हैं? तो ये है आदित्य सामंत। आदित्य सामंत भारत के तिरासवें शतरंज ग्रैंड मास्टर बन गए हैं और विल्चेस एमटीओ 2023 टूर्नामेंट में हमवतन आर्यन चोपड़ा के विरुद्ध नौवें दौर के खेल शुरू करने के साथ ही 17 वर्षीय I am Samant GM बन गए। ठीक है, और उन्होंने बू जी यांगजी के विरुद्ध अपने आठवें दौर के खेल को ड्रॉ कर लिया था और उन्हें नौवें दौर में खेलकर अपना अंतिम जीएम मानदंड प्राप्त करना था। महाराष्ट्र सरकार ने किसे पहला उद्योग रत्न, ध्यान से देखिए, उद्योग रत्न पुरस्कार देने का फैसला किया है? तो ये है रतन टाटा। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी। तो महाराष्ट्र सरकार ने दिग्गज उद्योगपति और टाटा सन्स के मानद चेयरमैन रतन टाटा को पहला उद्योग रत्न अवार्ड देने का फैसला किया है और राज्य के उद्योग मंत्री उदय सामंत ने इसकी घोषणा की। उन्होंने कहा कि महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार की तरह जो विशिष्ट व्यक्तियों को दिया जाता है, राज्य सरकार ने रतन टाटा को उद्योग रत्न पुरस्कार से सम्मानित करने का निर्णय किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मेरी माटी मेरा देश, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। मेरी माटी मेरा देश अभियान किस मंत्रालय की एक पहल है? ठीक है, तो ये है ग्रामीण विकास मंत्रालय, मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट के द्वारा मेरी माटी मेरा देश अभियान चलाया जा रहा है और इसके तहत है क्या, इसको देखते हैं। तो मेरी माटी मेरा देश अभियान ग्रामीण विकास मंत्रालय की एक पहल है और यह अभियान 9 से 15 अगस्त के दौरान पूरे देश में चलाया जाएगा और पूरे देश के लगभग पचहत्तर सौ ब्लॉकों से चयनित युवा दिल्ली के कर्तव्य पथ पर इस कार्यक्रम के लिए एकत्रित होंगे और आजादी का अमृत महोत्सव के समापन के लिए इस अभियान को शुरू किया गया है। और आजादी का अमृत महोत्सव 12 मार्च 2021 को शुरू किया गया था। तो अगर आपसे पूछा जाए कि आजादी का अमृत महोत्सव कब प्रारंभ किया गया, तो 12 मार्च 2021 को।
विश्व हेपेटाइटिस दिवस मनाया जाता है। आपसे पूछा जा रहा है कि विश्व हेपेटाइटिस दिवस कब मनाया जाता है, ठीक है। तो विश्व हेपेटाइटिस दिवस 28 जुलाई को मनाते हैं। कब? 28 जुलाई को। ऑप्शन नंबर डी इसका जो है वो सही उत्तर है, ठीक है। तो हेपेटाइटिस लीवर से जुड़ी एक गंभीर बीमारी है और इसके प्रति लोगों को जागरूक करने के मकसद से 28 जुलाई को 28 जुलाई को विश्व हेपेटाइटिस दिवस मनाया जाता है और यह दिन नोबेल पुरस्कार विजेता जो साइंटिस्ट हैं डॉक्टर बारुक ब्लमबर्ग, ध्यान से देखिएगा, डॉक्टर बारुक ब्लमबर्ग के जन्म दिवस के मौके पर मनाया जाता है और जिन्होंने hepatitis B virus hepatitis B virus की खोज की थी, ठीक है। तो अगर आपसे पूछा जाए कि हेपेटाइटिस जो है वो वायरल बीमारी है कि बैक्टीरियल है कि फंगल है, तो आप क्या बताएंगे? वायरस। तो हेपेटाइटिस बी जो है वो वायरस की वजह से होता है और इस वायरस के लिए एक परीक्षण और टीका भी विकसित किया गया था। अगला प्रश्न, फांगनोन कोन्यांग, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। फांगनोन कोन्यांग किस राज्य से राज्यसभा की अध्यक्षता करने वाली पहली महिला बनी है? तो ये है नागालैंड से, ऑप्शन नंबर बी। तो राज्यसभा में नागालैंड से पहली महिला सदस्य फांगनोन कोन्यांग ने सदन की अध्यक्षता 17 जुलाई 2023 को फांगनोन कोन्यांग उपाध्यक्षों के पैनल में नियुक्त होने वाली पहली महिला सदस्य बनी है और राज्यसभा के सभापति जगदीप धनखड़, जो कि उपराष्ट्रपति में, ने लैंगिक समानता को बढ़ावा देने के लिए चार महिला सदस्यों लगभग कुल 50% को उपाध्यक्षों के पैनल में नामित किया है और सभी नामित महिला सदस्य पहली बार सांसद बनी है। ये भी इंपॉर्टेंट है, तो ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको जरूर ध्यान में रखिए और ना हो तो इसका आप लोग जो है स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। एसीसी पुरुष इमर्जिंग टीम एशिया 2023 किस देश ने जीता है? तो यह खिताब जीता है पाकिस्तान ने। तो पाकिस्तान ने एक क्रिकेट टीम ने आर प्रेमदास स्टेडियम कोलंबो श्रीलंका में फाइनल में भारत ए भारत ए को हराकर एशियाई क्रिकेट परिषद एसीसी पुरुष इमर्जिंग टीम्स एशिया कप 2023 को जीत लिया है और यह टूर्नामेंट में पाकिस्तान की लगातार दूसरी जीत है। और एशिया कप 2023 का आयोजन 13 जुलाई से 23 जुलाई तक कोलंबो श्रीलंका में किया गया। अगला क्वेश्चन, किस दे किस केंद्र शासित प्रदेश में पहला महिला पुलिस स्टेशन की स्थापना की गई है? ठीक है, तो ये है लद्दाख। ये भी काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर है। तो केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख ने अपनी पहली महिला पुलिस स्टेशन की स्थापना के साथ एक महत्वपूर्ण अवसर को चिन्हित किया है और इस महत्वपूर्ण कदम का उद्देश्य महिलाओं को सशक्त बनाना और क्षेत्र के भीतर उनकी सुरक्षा सुनिश्चित करना है। इसके अतिरिक्त पुलिस महानिदेशक एस डी सिंह जामवाल की देखरेख में कारगिल में पुलिस स्टेशन का उद्घाटन और महिलाओं के खिलाफ अपराधों को संबोधित करने की प्रतिबद्धता को दर्शाता है।
किसके द्वारा पुस्तक एज द व्हील्स टर्न्स, ये बहुत इंपॉर्टेंट बुक है, ठीक है, एज द व्हील्स टर्न्स का पूर्व उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू ने विमोचन किया? तो ये है रणजीत प्रताप। तो पूर्व उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू ने रॉयल कॉरपोरेशन के प्रबंधक निदेशक रणजीत प्रताप द्वारा लिखित एक नई पुस्तक एज द व्हील टर्न्स का विमोचन किया और यह पुस्तक रॉयल कॉरपोरेशन के हीरक जयंती का प्रतीक है, मतलब डायमंड जुबली। और यह व्यवसाय जगत में रणजीत प्रताप की असाधारण यात्रा का एक मनोरम विवरण प्रदान करती है। तो इसमें किसका जिक्र होगा? इसमें जो है वो व्यवसाय से संबंधित और रणजीत प्रताप की असाधारण यात्रा जो कॉर्पोरेट सेक्टर में रहा उसके बारे में यह किताब है। किस देश ने लिंग परिवर्तन लिंग परिवर्तन और ट्रांसजेंडर विवाहों पर व्यापक प्रतिबंध लागू किया है? ठीक है, तो यह देश है रूस। ऑप्शन नंबर बी इसका जो है सही उत्तर है। तो रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने नए कानून पर हस्ताक्षर किया जो रूस में L G B T Q plus L G B T Q plus समुदाय को महत्वपूर्ण रूप से प्रभावित करता है और संसद के दोनों सदनों द्वारा सर्वसम्मति में पारित इस कानून में लिंग परिवर्तन पर व्यापक प्रतिबंध शामिल है। तो ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। किस अभिनेता को चौदहवें Indian film festival of Melbourne में the rising global superstar of Indian cinema, फिर से देखिए the rising global the rising global superstar of Indian cinema पुरस्कार से सम्मानित किया? तो ये हैं कार्तिक आर्यन, ऑप्शन नंबर ए। तो 11 अगस्त को मेलबर्न के चौदहवें चौदहवें भारतीय फिल्म महोत्सव के वार्षिक पुरस्कार समारोह में बॉलीवुड एक्टर कार्तिक आर्यन को the rising global superstar of Indian cinema award से सम्मानित किया जाएगा। कब किया जाएगा? 11 अगस्त को। अगला प्रश्न, किस राज्य में स्थित भायखला रेलवे स्टेशन को यूनेस्को एशिया पैसिफिक पुरस्कार दिया गया है? तो ये है महाराष्ट्र। तो मुंबई में एक सौ उनहत्तर साल पुराने भायखला रेलवे स्टेशन को अपने मूल गौरव को बहाल करने हेतु यूनेस्को का एशिया प्रशांत सांस्कृतिक विरासत पुरस्कार मिला और यह पुरस्कार रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव को प्रदान किया गया। और भाजपा नेता और प्रवक्ता शाइना एनसी के एक गैर सरकारी संगठन I love Mumbai ने विरासत संरक्षण वास्तुकार आभा लांबा और बजाज ट्रस्ट के मीनल बजाज की मदद से उक्त स्टेशन का जीर्णोद्धार कार्य शुरू किया। अगला प्रश्न हमारे सामने ये है कि भारत ने कार्वेट आईएनएस कृपाण किस देश को सौंप दिया है? तो ये है वियतनाम, ऑप्शन नंबर बी। तो भारत ने हाल ही में भारतीय नौसेना के जहाज कार्वेट आईएनएस कृपाण को वियतनाम पीपल्स नेवी वीपीएन को सौंप दिया है और आईएनएस कृपाण बत्तीस वर्षों तक भारतीय नौसेना में अपनी सेवाएं दी हैं, जिसे अब सेवा मुक्त कर दिया गया है। भारत ने वियतनाम को रक्षा तकनीकी क्षमताओं के निर्माण में मदद कर रहा है, जिसके लिए पांच मिलियन डॉलर पांच मिलियन डॉलर का अनुदान भी दिया गया। और वियतनाम एक दक्षिण पूर्वी एशिया देश है, इसकी राजधानी हनोई है।
भारत की किस जोड़ी ने कोरिया ओपन मेंस डबल्स का स्वर्ण पदक जीता है? तो ये है सात्विक साई राज, सात्विक साईराज और चिराग शेट्टी। तो भारत के सात्विक साईराज रंकी रेड्डी और चिराग शेट्टी की स्टार जोड़ी ने अपना स्वप्निल प्रदर्शन जारी रखते हुए रविवार को यहां इंडोनेशिया के फजर अल्फियान और मोहम्मद रियान आर्दियांतो के शीर्ष वरीय जोड़ी पर फाइनल में तीन गेम की जीत से कोरिया ओपन पुरुष युगल का खिताब जीता। तो इसमें केवल आप ये याद रखिए option number D Satwik Sairaj और चिराग शेट्टी। गृह मंत्री अमित शाह ने किस राज्य के कुर्नूल में भगवान श्री राम की 108 फीट ऊंची प्रतिमा का शिलान्यास किया? तो ये है आंध्र प्रदेश राज्य। तो केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने रविवार शाम कुर्नूल जिले के मंत्रालय में भगवान राम की 108 फीट ऊंची पंचलोहा प्रतिमा की आधारशिला रखी और जिसे देश की सबसे ऊंची पत्थर की मूर्ति माना जा रहा है। किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश द्वारा भारत की पहली कैनबिस मेडिसिन परियोजना, कैनबिस मेडिसिन परियोजना का नेतृत्व किया जाएगा? तो ये है Jammu and Kashmir, option number D. तो पहली बार भारत में कैनबिस भांग से बनी दवाओं से कैंसर, डायबिटीज, मिर्गी व अन्य तंत्रिका संबंधी विकारों का उपचार होगा और कैनबिस मेडिसिन की पहली परियोजना जम्मू में स्थापित की गई। इस परियोजना की अगुवाई C S I R I I M के वैज्ञानिकों द्वारा की जा रही है, जिसे एक कनाडाई फर्म के साथ निजी सार्वजनिक भागीदारी में शुरू किया गया है। अगला क्वेश्चन ये है कि क्यू एस वर्ल्ड रैंकिंग 2024 में छात्रों के लिए सर्वश्रेष्ठ शहर की सूची में कौन सा शहर शीर्ष पर है? तो ये है London, option number A. Mumbai को QS best student cities 2024 ranking में छात्रों के लिए सर्वश्रेष्ठ भारतीय शहर के रूप में स्थान दिया गया है। हालांकि इसकी वैश्विक रैंकिंग गिरकर 118 हो गई है, जो पिछले वर्ष की स्थिति में गिरावट का संकेत है। QS best student studies cities 2024 ranking में शीर्ष 100 वैश्विक सूची में कोई भी प्रमुख भारतीय शहर जगह नहीं बना पाया है। अगला प्रश्न, तीसरे G twenty disaster risk reduction working group, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बैठक का आयोजन कहाँ पे किया गया है? तो ये बैठक का आयोजन किया गया है ऑप्शन नंबर ए चेन्नई में। तो भारत के जी ट्वेंटी अध्यक्षता के तहत आपदा जोखिम न्यूनीकरण कार्य समूह की तीसरी और अंतिम बैठक चौबीस से चौबीस से 26 जुलाई 2023 को चेन्नई में आयोजित की गई और D R R W G Bharat द्वारा जी ट्वेंटी की अध्यक्षता के तहत की गई एक पहल है और D R R W G की पहली बैठक इस साल मार्च अप्रैल में इस साल मार्च अप्रैल में गांधीनगर में हुई थी। तो कहाँ पे हुई थी? गुजरात के गांधीनगर में हुई थी। और जी ट्वेंटी में आपदा जोखिम न्यूनीकरण को शामिल करने की भारत की यह पहला आपदा जोखिम न्यूनीकरण 2015 से 2030 का जो लक्ष्य है उसके लिए सेंदाई फ्रेमवर्क का एक हिस्सा भी है। तो सेंडाई जो है वो जापान का शहर है, जहाँ पे ये जो है फ्रेमवर्क डिजाइन किया गया था किस पे? डिजास्टर रिस्क रिडक्शन पे, जो कि टारगेट रखा, रखा गया है 2015 से 2030 का, 15 साल का।
अगला क्वेश्चन ये है कि इनमें से कौन भारतीय इतिहास में दूसरे सबसे लंबे समय तक सेवा करने वाले मुख्यमंत्री बन गए हैं? तो ये हैं नवीन पटनायक, उड़ीसा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक। तो उड़ीसा के नवीन पटनायक रविवार को 23 साल एक सौ उनतालीस दिनों के कार्यकाल के साथ भारत में किसी राज्य के दूसरे सबसे लंबे समय तक सेवा करने वाले मुख्यमंत्री बन गए हैं और उन्होंने पश्चिम बंगाल के पूर्व मुख्यमंत्री ज्योति बसु को के रिकॉर्ड को पीछे छोड़ दिया है। और उड़ीसा के पांच बार मुख्यमंत्री रहे पटनायक ने 5 मार्च 2000 को पदभार संभाला था और वह पिछले 23 साल एक सौ उनतालीस दिन से इस पद पर हैं। तो आज की डेट में सबसे लंबे समय तक, ठीक है, तो सबसे लंबे समय तक रहने वाले जो मुख्यमंत्री हैं वो है नवीन पटनायक। कौन सा भारतीय शहर पुस्तकालय महोत्सव 2023 पुस्तकालय महोत्सव 2023 की मेजबानी करने जा रहा है? तो ये शहर है New Delhi, option number C. तो केंद्रीय संस्कृति मंत्रालय अगले महीने दिल्ली के प्रगति मैदान में दो दिवसीय कार्यक्रम फेस्टिवल ऑफ लाइब्रेरीज, ठीक है, फेस्टिवल ऑफ लाइब्रेरीज का आयोजन करेगा। और इस महोत्सव में प्रदर्शनियां, पुस्तक लेखक सत्र, बच्चों के लिए कार्यशालाएं और पुस्तकालयों के डिजिटलीकरण पर पैनल चर्चाएं शामिल होंगी। और इसका उद्देश्य ज्ञान का जश्न मनाना, इतिहास और भविष्य के बीच की खाई को पाटना और पढ़ने के प्रति पढ़ने के प्रति प्रेम को बढ़ावा देना है। तो ये जो है आप याद रखिएगा, कहाँ पे? तो दिल्ली में। तो किस देश ने ब्रिक्स समूह में शामिल होने के लिए आवेदन किया है? ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये है अल्जीरिया। तो अल्जीरिया जो है वो अफ्रीका कॉन्टिनेंट का देश है, ठीक है। तो अल्जीरिया ने अप्लाई किया है ब्रिक्स समूह में शामिल होने के लिए। तो अल्जीरिया ने नए आर्थिक अवसर को खोलने के लिए ब्रिक्स समूह में शामिल होने के लिए आवेदन किया है और अल्जीरिया ने इसके लिए एक दशमलव पाँच अरब अमेरिकी डॉलर की राशि के साथ ब्रिक्स बैंक का शेयर धारक सदस्य बनने का भी अनुरोध किया है। उत्तरी अफ्रीकी देश अल्जीरिया तेल और गैस संसाधनों से समृद्ध है और अपनी अर्थव्यवस्था में विविधता लाने और चीन जैसे देशों के साथ अपनी साझेदारी को मजबूत करने की कोशिश कर रहा है। ओके, यह वीडियो आपको कैसा लगा? जैसा भी लगा हो आप अपने सुझाव जो हैं कमेंट बॉक्स में दें। हाँ, तब तक के लिए thank you, धन्यवाद।